गाइस, आपने फिजिक्स के महान वैज्ञानिक अल्बर्ट आइंस्टीन के बारे में ज़रूर सुना होगा। इन्होंने दुनिया को फिजिक्स के कई महत्वपूर्ण नियम दिए थे। आज मैं आपको इनसे जुड़े कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में बताऊंगा। आइए जानते हैं। आइंस्टीन का जन्म 14 मार्च 1879 में जर्मनी के उल्म शहर में रहने वाले यहूदी परिवार के यहाँ हुआ था। आइंस्टीन का सिर नॉर्मली बच्चों के कंपेयर में बहुत बड़ा था। उस टाइम पर मेडिकल साइंस इतनी डेवलप ना होने के कारण डॉक्टर्स उनके बड़े सिर का कारण ना जान सके और डॉक्टर्स ने आइंस्टीन को एबनॉर्मल बच्चा समझ लिया। आइंस्टीन बहुत बड़ी उम्र तक बोल नहीं पाते थे। 9 साल की उम्र में आइंस्टीन ने बोलना शुरू किया था। उनके पहली बार बोलने का किस्सा भी काफ़ी दिलचस्प है। उन्हें खाना खाते समय सूप गर्म लगा तो आइंस्टीन बोले कि सूप बहुत गर्म है। ये सुनकर उनके माँ-बाप बहुत खुश हुए और उनसे पूछा, अब तक तुम क्यों नहीं बोले थे? तो आइंस्टीन ने कहा कि अब तक तो सब कुछ सही था, इसलिए नहीं बोला। बचपन से ही आइंस्टीन को साइंस में काफ़ी इंटरेस्ट था। आइंस्टीन ने ही सापेक्षता का सिद्धांत दिया था। हिटलर यहूदियों को पसंद नहीं करता था, इसलिए अल्बर्ट आइंस्टीन जर्मनी छोड़कर अमेरिका आ गए थे। 18 अप्रैल 1955 के दिन उन्होंने प्रिंसटन के एक हॉस्पिटल में अंतिम सांस ली। आइंस्टीन के मरने के बाद उनके फैमिली मेंबर्स के बिना परमिशन के पैथोलॉजिस्ट डॉक्टर थॉमस स्टोल्ज हार्वे ने आइंस्टीन के दिमाग के 200 टुकड़े कर काफ़ी साइंटिस्ट को रिसर्च करने के लिए दे दिए थे। इसी वजह से थॉमस को हॉस्पिटल से निकाल दिया गया था। बाद में आइंस्टीन के बेटे हैंस अल्बर्ट की अनुमति के बाद उनके दिमाग का अध्ययन हुआ। आपको जानकर हैरानी होगी, आइंस्टीन के दिमाग का सेल स्ट्रक्चर नॉर्मली ह्यूमंस के कंपेयर में असाधारण था, इसलिए आइंस्टीन असाधारण सोचते थे। गाइस, अल्बर्ट आइंस्टीन से जुड़े ये इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आपको कैसे लगे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और ऐसे अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।